balram क्यों नहीं गए mahabharat युद्ध में भाग लेने? बलराम जी mahabharat के एक अत्यंत रोचक किरदार हैं। जो लोग उनको शेषनाग का अवतार मानते हैं, उनका हथियार हल ये इस बात का प्रतीक था कि उस समय से किसानी चली आ रही है और कितनी महत्वपूर्ण थी। पूरे संसार में गदाधर, धनुर्धर, चक्रधर तो बहुत हुए पर हलधर एक ही मिलेंगे। विष्णु पुराण में बलराम को किसानों का देवता बताया गया है। उनके जन्मदिन को हल छठ बोला जाता है। भीम को बहुत लंबा चौड़ा बताया जाता है, पर बलराम उससे भी ज्यादा थे। कहा जाता है कि उनकी कद काठी के हिसाब से पूरी दुनिया में एक ही स्त्री से उनकी शादी हो सकती थी। रेवती उस समय बहुपत्नीत्व आम बात थी। कृष्ण की भी आठ या दस रानियां थी, पर बलराम का एक ही विवाह हुआ था। बलराम बहुत ही सरल स्वभाव के व्यक्ति थे, इसलिए लोगों से जल्दी प्रभावित हो जाते थे। जब तक वो कृष्ण के प्रभाव में थे तब तक ठीक था। कृष्ण और उनके भी कई बार मतभेद हुए थे। जरासंध ने मथुरा पर अठारह बार हमला किया था। कई बार कृष्ण और बलराम उसको मारने के नजदीक आ गए थे, पर हर बार कृष्ण पीछे हट जाते थे। इस बात से बलराम नाराज होते थे। जब कृष्ण ने जरासंध के बार बार के आक्रमणों से दूर होने के लिए यादवों को मथुरा से द्वारका शिफ्ट होने के लिए कहा, बात बात पर हथियार निकाल लेने वाले, मरने मारने पर उतारू रहने वाले यादवों के लिए भाग निकलने का ये प्रस्ताव असह्य था। बलराम समेत पूरी सुधर्मा सभा कृष्ण के खिलाफ थी। जिस तरह से कृष्ण ने अपने तर्कों द्वारा सबका सामना किया और सबको मना लिया, इसके बाद यादवों को ही द्वारका चलने की जल्दी मच गई। इसी तरह जब अर्जुन ने सुभद्रा हरण किया तब भी बलराम अर्जुन को दंड देना चाहते थे, पर कृष्ण ने उन्हें मना लिया। पर राजसूय यज्ञ के दौरान दुर्योधन से उनकी निकटता हुई और उसने बलराम को गुरु बना लिया। द्युत क्रीड़ा में जो कुछ हुआ उसके लिए बलराम युधिष्ठिर को जिम्मेदार मानते थे, पर वो कृष्ण के खिलाफ युद्ध में उतरने की सोच भी नहीं सकते थे। इसलिए mahabharat के युद्ध में उन्होंने भाग नहीं लेने का निर्णय लिया। दुर्योधन और बलराम के बीच पहले ही मंत्रणा हो चुकी थी। गुप्तचरों के माध्यम से बलराम को युद्ध का हाल पता चलता रहा। इसलिए जैसे ही दुर्योधन के प्राण संकट में आए वो सीधे वहीं पहुंचे जिधर दुर्योधन छिपा था।
बाद में उन्होंने भीम पर गदा युद्ध के नियम तोड़ने का इल्जाम लगाया, जो हास्यास्पद था क्योंकि 18 दिन के युद्ध में सारे नियम पहले ही टूट चुके थे। फिर वो युधिष्ठिर के राज्याभिषेक में शामिल हुए बिना ही द्वारका चले गए। कृष्ण बलराम साथ पले बड़े सांदीपनी आश्रम में एक साथ शिक्षा पाई, जीवन भर साथ रहे, फिर भी दोनों के व्यक्तित्व बहुत अलग थे। एक ही माँ बाप की संतानें सब सुविधाएं, संस्कार समान मिलने पर भी बहुत अलग निकलती हैं। ऐसे उदाहरण आपको अपने आसपास भी ढेरों मिल जाएंगे। मित्रों और भाइयों, माताओं, बहनों, लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय श्री कृष्णा।